Hello everyone, welcome in our YouTube channel M11 Academy. तो BCECE वाले जो भी बच्चे काउंसलिंग लिंक एक्टिव होने का इंतज़ार कर रहे थे, वे सभी बच्चे का इंतज़ार खत्म हुआ। तो बच्चों यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे, choice filling choice filling BCEC engineering 2022 is now available, यानी कि आप लोग का जो है लिंक एक्टिव हो गया है ऑनलाइन काउंसलिंग करने का। तो बच्चों इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप लोग अपने मोबाइल से चॉइस फिलिंग यानी कि ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे कर सकते हैं। तो सारा कुछ हम स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। तो बच्चों वीडियो को लास्ट तक आप लोग ज़रूर से देखिए। और सबसे पहले आप लोग को समझना होगा कि कौन-कौन से बच्चे काउंसलिंग करा सकते हैं या कर सकते हैं। तो देखिए इसमें जो है काउंसलिंग PCM वाले कर सकते हैं और PCMB वाले ही बच्चे कर सकते हैं, यानी कि इंजीनियरिंग वाले बच्चे ही कर सकते हैं। जो भी बच्चे मेडिकल वाले हैं, जो एग्रीकल्चर नर्सिंग वाले बच्चे हैं, उनका अभी काउंसलिंग नहीं होगा। वो पाँच छः दिन के बाद जैसे ही इसका ख़त्म होता है तो आप लोग को काउंसलिंग होगा। देखिए सबसे पहले समझ लेना कि आप लोग को काउंसलिंग जो है 21 से लेकर 26 के बीच आप लोग को कर लेना है, यानी कि लास्ट डेट आप लोग को 26 दिया गया है। तो बच्चों अब अब जानते हैं कि आप लोग को काउंसलिंग कैसे करना है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट करने से पहले आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ऑन कर लीजिए, क्योंकि BCEC की तरफ से, ECE के तरफ से कुछ भी नोटिस आता है तो आप लोग को हम सबसे पहले आप लोग को बता देंगे। और अलॉटमेंट लेटर कब आएगा, क्या होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, तो सारा कुछ इस वीडियो इस चैनल पर आप लोग को मिलने वाला है। तो चलिए सबसे पहले अब स्टार्ट करते हैं ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे करेंगे। तो देखिए यहाँ फर्स्ट लिंक जो आप लोग को दिख रहा है, यहाँ पर सिंपली क्लिक कर लेना है बच्चों। आ, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग को नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे और इसे नीचे जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ फर्स्ट नंबर में आप लोग को दिखेगा click here for first round of filling BCEC engineering counselling. तो इसी फर्स्ट नंबर पर आप लोग को सिंपली क्लिक कर लेना है और ओके का जो परमिशन आप लोग से मांग रहा है तो यहाँ पर आप लोग को ओके का परमिशन दे देना है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो जैसा ही आप लोग ओके का परमिशन देंगे तो कुछ इस प्रकार से आप लोग को देखने को मिलेगा। देखिए बहुत सारे बच्चे यहीं पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन देखिए यहाँ रजिस्टर्ड कैंडिडेट के लिए है, यानी कि यदि आप लोग एक बार एक बार जो रजिस्ट्रेशन करा ले कर लेते हैं तो उन बच्चों ही यहाँ पर भरेंगे। जो नए जो बच्चे हैं जो पहली बार यानी कि कर रहे हैं, यानी कि आप लोग बच्चों यानी कि आज से ही स्टार्ट हुआ है तो आप लोग नए हैं, तो देखिए आप लोग को न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आप लोग को क्लिक करना होगा। आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग को नेक्स्ट पेज पर लेकर चला आएगा और यहाँ पर देखिए कुछ आपको इंस्ट्रक्शन लिखा है, यहाँ आप लोग पढ़ लीजिए और यहाँ पर आप लोग एग्री का बटन पर क्लिक कर लीजिए। तो जैसा ही क्लिक करेंगे तो आप लोग को नेक्स्ट पेज पर लेकर चल जाएगा। यहाँ देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, यानी कि यहाँ पर आप लोग जो है और यहाँ से आप लोग जो है काउंसलिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपली आप लोग को पासवर्ड क्रिएट करना होता है, तभी आप लोग काउंसलिंग करेंगे। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पर कैंडिडेट नाम लिख लिख लेना है और यहाँ पर अपना date of birth, date, month, year आप लोग को डाल लेना है। और इसके बाद जो ये कैप्चा आपको दिख रहा है यहाँ पर आप लोग को फिल करके सबमिट बटन पर जैसे ही क्लिक करेंगे बच्चों तो नेक्स्ट पेज पर आपको लेके चल जाएगा। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आप लोग को ओटीपी मंगवाने के लिए रहेगा। तो यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे कॉर्नर पर तो मोबाइल नंबर या फिर आपको ईमेल पर दो ऑप्शन आप लोग को मिलेगा। आप लोग को जिस पर मन है आप लोग मंगवा सकते हैं। जैसे आप लोग ओटीपी भरेंगे तो आप लोग को नया पासवर्ड क्रिएट करने का एक बॉक्स मिल जाएगा और न्यू पासवर्ड यहाँ पर लिखा रहेगा। यहाँ पर कन कंफर्म करने का आप लोग को रह जाएगा। तो जैसे ही आप लोग कंफर्म जो सेम पासवर्ड यहाँ पर डाल के जैसे ही आप लोग सबमिट करेंगे तो आप लोग का जो है पासवर्ड क्रिएट हो जाएगा और नया आपको जो प्रोफाइल है वहाँ पर आप लोग को लेकर चल जाएगा। इस तरह से रहेगा। यहाँ पर आपका प्रोफाइल लिखा रहेगा, यहाँ पर चॉइस फिलिंग रहेगा। इस प्रकार से आप लोग को सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर चॉइस फिलिंग पर जैसे ही करेंगे तो सारा जो कॉलेज का डिटेल आप लोग को इस तरह से देखने को मिलेगा। तो देखिए काउंसलिंग करते समय बहुत ज़रूरी बात को ध्यान रखना है, जैसा कि हम थंबनेल में बनाए हैं। देखिए ध्यान देना ये बात है ना कि जैसे आप लोग काउंसलिंग कॉलेज वाला पर क्लिक करेंगे तो आप लोग यहाँ पर आप लोग को दिखे दिखेगा टाइप ऑफ कॉलेज, यानी कि किस प्रकार के आप लोग को कॉलेज चाहिए, प्राइवेट या गवर्नमेंट। तो आप लोग को जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ, तो यहाँ पर एरो जैसा रहेगा, यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग को प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज का ऑप्शन रहेगा। तो आप लोग सिंपली गवर्नमेंट कॉलेज पर ही क्लिक कर लीजिए, नहीं तो आप लोग नहीं करते हैं तो प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज का लिस्ट सारा आप लोग को देखने को यहाँ पर मिलेगा। तो आप लोग जैसे ही गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कर लेते हैं तो सिर्फ आप लोग को गवर्नमेंट कॉलेज ही देखने को मिलेगा। तो बच्चों ये ज़रूर आप लोग कर लीजिए, क्योंकि जैसे कि पैरामेडिकल वाले बच्चे भी यही परेशानी में थे कि सर मेरा गवर्नमेंट कॉलेज है या फिर मेरा प्राइवेट कॉलेज मिला है। तो आप लोग सिंपली गवर्नमेंट कॉलेज पर ही क्लिक कर लीजिए ताकि आप लोग का जो है प्राइवेट कॉलेज चूज नहीं होता। यदि आप एक भी प्राइवेट कॉलेज जैसा ही चुन लेते हैं तो आप लोग को हंड्रेड परसेंट प्राइवेट कॉलेज ही आप लोग को अलाउट होगा। ये बात आप लोग बहुत ध्यान से समझ लीजिए। तो बच्चों आप लोग क्या करिए कि अपने मोबाइल से बिल्कुल फ्री में, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है, आप लोग फ्री में आप लोग अपना काउंसलिंग करिए। और आप लोग को कुछ भी परेशानी होता है, कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग ज़रूर हमें कमेंट करिए, हम आप लोग का हर कमेंट का जवाब देते हैं। जैसा कि मेरे चैनल पर आप लोग वीडियो में देख सकते हैं, पैरामेडिकल वाले बच्चे का कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। बहुत सारे बच्चे को हम खुद से काउंसलिंग कर देते हैं, बिल्कुल हम फ्री में करते हैं, कुछ पैसा नहीं लेता है। तो आप लोग को कुछ वैसा लगता है कि सर से काउंसलिंग कराए तो ये आपकी मर्जी, आप लोग कमेंट करेंगे तो फिर आपसे हम कांटेक्ट करेंगे।
तो बच्चों आप लोग क्या करिए कि अपना जो है कॉलेज सेलेक्ट करते समय जो भी आप लोग को अच्छा कॉलेज लगता है, जो आपका घर से नज़दीक है वो कॉलेज चुनिए, और फिर उसके बाद जो आपको पसंद है, क्योंकि देखिए आपका नंबर के अनुसार से पहले कॉलेज के लिए आपको एलिजिबिलिटी देखेगा, अगर ये कॉलेज के लिए नहीं है तो आप लोग को सेकेंड कॉलेज, इसी तरह से थर्ड कॉलेज, माने कि आप लोग को प्रायोरिटी पहले इसका देगा, फिर सेकेंड का, फिर थर्ड का, वैसे फोर का, फिर फाइव का, सिक्स का, इस प्रकार से देगा। तो अपने अपने सुविधा अनुसार से आप लोग कॉलेज को भरिए फर्स्ट सेकेंड थर्ड में, और इसी प्रकार से वहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट किया जाएगा। और जैसे कि आप लोग जो फर्स्ट राउंड आता है तो अपग्रेडेशन भी करते हैं, तो जैसे कि ये कॉलेज मिला थर्ड नंबर वाला तो अपग्रेडेशन करिए तो फोर वाला नहीं मिलेगा आप लोग को, जब भी मिलेगा तो टू वन वाला मिलेगा, नहीं तो आप लोग को सेम ही कॉलेज रह जाता है। तो ये, ये जो है चॉइस करते समय ये बातें बहुत ज़रूरी ध्यान देना है, जो कि हम आप लोग को बता दिए हैं। तो Thanks for watching video. और यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को तो सब्सक्राइब बिल्कुल आप लोग को करना ही करना है, क्योंकि BCEC के तरफ से कुछ भी नोटिस आता है, अलॉटमेंट लेटर, क्या आपको डॉक्यूमेंट ले जाना है डीवी के टाइम, कैसे आपको एडमिशन होगा, कितना पैसा लगेगा, सारा कुछ हम इस चैनल पर आप लोग के लिए हम बताते रहते हैं। बिल्कुल ये चैनल अपडेटेड रहता है। तो बच्चों कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग ज़रूर से कमेंट करिए, हम आपको जवाब देने के बहुत हद तक प्रयास करते हैं। तो मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।